है। आप ध्यानपूर्वक सुनिए, Bhagavad Gita वेदों का सार है, ध्यान रखिएगा। Bhagavad Gita के अंदर पांच तत्वों के बारे में चर्चा करी गई है। कितने? वेदों में इन पांच तत्वों को छोड़कर छठे के बारे में चर्चा ही नहीं है। ध्यानपूर्वक सुनिए, ये पांच क्या तत्व हैं? भगवान, जीव, प्रकृति, काल और कर्म। फिर दोहरा रहा हूं, भगवान, जीव, प्रकृति, काल और कर्म। इनमें से चार सनातन है, कर्म सनातन नहीं है। भगवान सनातन, जीव सनातन, प्रकृति सनातन, काल सनातन, परंतु कर्म सनातन नहीं है। अभी उत्तर नहीं दूंगा क्योंकि इन पांचों के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं आगे। इन पांचों के बारे में चर्चा करने वाले हैं आगे। तो ये पांच चीजें ध्यान रखिएगा। ये पांच चीजों को ही सारे ज्ञान जो है इन्हीं पांच पे सम्मिलित है, इसके बाहर कोई ज्ञान है ही नहीं। अब इनका वर्गीकरण भी किया गया है। वर्गीकरण तीन भागों में वर्ग में विभाजित किया गया है। पहला संबंध ज्ञान, दोहरा रहा हूं, पहला संबंध ज्ञान, दूसरा अभिधेय और तीसरा प्रयोजन। बड़ा सिंपल। संबंध ज्ञान क्या? मैं कौन, ये प्रकृति क्या, और इन दोनों का स्वामी कौन, और इनका आपस में संबंध क्या, इसको संबंध ज्ञान कहा गया है। शास्त्र कहते हैं इन तीनों को छोड़कर और कोई ज्ञान है ही नहीं। फिर दोहरा रहा हूं, मैं कौन, ये प्रकृति क्या, और इन दोनों का स्वामी कौन, ये तीन चीजों को और इनका आपस में संबंध, इसको संबंध ज्ञान कहते हैं। ये पहली चीज होती है। क्या होती है प्रभु जी? स्टार्टिंग, पहली चीज। दूसरा लेते हैं प्रयोजन। प्रयोजन का मतलब लक्ष्य। अभी आप ले लीजिए, मैं आपको समझा दूंगा आगे। सिर्फ अभी शुरू में करते हैं ना कि क्लास में भी करते हैं कि बेटा अभी मैं ये फॉर्मूला याद कर ले, ये कैसे आता है ये हम आगे समझाएंगे। तो इसी तरीके से प्रयोजन जीवन का है Krishna प्रेम। लक्ष्य क्या है? Krishna प्रेम। ये आपको सिद्ध कर दूंगा, आप चिंता मत करो। Krishna प्रेम। अभिधेय का मतलब जो इसको प्राप्त कराए उसको क्या कहते हैं? अभिधेय। और वो है भक्ति। वो क्या है? भक्ति। तो संबंध ज्ञान हुआ, इन तीन का ज्ञान, अभिधेय हुआ भक्ति, तो प्रयोजन हुआ Krishna प्रेम। सिंपल है जी। भगवत धाम जाना है ना, किसी घर में जाना है तो जबरदस्ती तो घुसोगे तो क्या कहलाओगे? चोर। तो कैसे घुसना पड़ेगा? प्रेम से, और कोई तरीका है नहीं। तो ये।